Hello my friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं bipin chandra pal पर 10 पंक्ति। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए दोस्तों चलिए लिखना शुरू करते हैं। bipin chandra pal पर 10 पंक्ति। नंबर 1, bipin chandra pal एक राष्ट्रवादी नेता, शिक्षक, पत्रकार और स्वतंत्रता सेनानी थे। नंबर 2, उन्हें भारत में क्रांतिकारी विचारों का जनक भी माना जाता है। नंबर 3, उनका जन्म 7 नवंबर अठारह सौ अंठावन को बांग्लादेश, ब्रिटिश भारत में हुआ था। नंबर 4, उनके पिता का नाम रामचंद्र पाल और माता का नाम नारायणी देवी था। नंबर 5, उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की थी। नंबर 6, उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन देश सेवा और स्वतंत्रता के लिए समर्पित कर दिया था। नंबर 7, उन्होंने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध कई आंदोलन का नेतृत्व भी किया था। नंबर 8, उन्होंने भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की रूपरेखा तैयार करने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। नंबर 9, उन्होंने पूरे देश के नागरिकों से स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग करने को कहा था। नंबर 10, bipin chandra pal जी का निधन 20 मई 1932 को हुआ था। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।